आज आपके सामने बिजनेस और्गनाजिशन क्लास लेबन के बच्चों के लिए बहुत ही महत्पोर्ड टॉपिक ब्योसाई और पेशा और रोजगार इससे संबंधित हमने पहले जो वीडियो आपके सामने पेश किया था उसमें हमने इन तीनों के बारे में बताया था इन तीनों का मतलब क्या होता है और उसके बाद हमने इन तीनों का डिफरेंस भी बताया था लेकिन ब्योसाई की कौन सी भी सेस्ताएं होती है पेशे की कौन सी भी सेस्ताएं होती है यानि business क्या कहते हैं, business किसको कहते हैं और business का characteristics क्या है और profession क्या है और profession की कौन से भी सिस्ताएं यानि उसके characteristics क्या है और इसी प्रकार से हम रोजगार के बारे में भी जानने की कोसिस करेंगे और आपको इसमें आपका सहयोग करेंगे Mr. Perfect और Mr. Intelligent दो प्रकार के लोग आपके सामने आपके इस प्रकार के विचारों को रखेंगे और एक-एक point आपको समझाएंगे तो पहले आप एक-एक करके इन लोगों से ब्यावसाई की भी सिस्ताओं के बारे में जानकारी लीजिए और फिर मैं, last में रोजगार क्या है रोजगार के बारे में मैं बताऊंगा रोजगार के भी सेस्थाओं के बारे में बताऊंगा लेकिन आप सबसे पहले Mr. Perfect और Mr. Intelligent से आप ब्यावसाय के बारे में और पेसे के बारे में उनकी भी सेस्थाओं जानने के कोशिस कीजिए और अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसको जरूर सेयर कीजिएगा यह चैनल को अभवी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो तमाम वीडियो की अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा कीजिए जैसे कि सर ने बताया है कि हम दोनों मैं और मिस्टर इंटेलिजन आपको यह बताएंगे कि ब्योसाई और पेसा क्या चीज है ब्योसाई और पेसे में क्या विसेस्ताई पाई जाती है इसके बारे में भी हम दोनो step by step चर्चा करेंगे सबसे पहले हम यह बताना चाहेंगे कि ब्योसाई क्या चीज होता है कोई भी कारिय यानि बिजनेस के बारे में अगर हम बात करते हैं तो कोई भी कारिय यद धन कमाने के उद्धिसे से किया जाता है तो उसको हम ब्योसाई कहते हैं उसी को ही बिजनेस कहते हैं वैसे तो किसी भी कारिय में हम बिजी रह सकते हैं किसी भी कारिय को कर सकते हैं लेकिन दन कमाने का जो मुखोदिशन से हैं वही बिजनेस कहलाता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखना जरूरी है, कि ब्योसाय लीगल होना चाहिए, यानि वहाँ कार्य करने की प्रक्रिया है, वहाँ वयद होने चाहिए कानून के द्वारा आमान्य घोसित किया हुआ कारिय नहों वैसे तो कोई चरस बेचने लग जाएगा तो वो कौन सा बिजनेस है कोई नहीं, क्योंकि वो लीगल नहीं है लीगल होना बहुत जरूरी है कानूनी होना बहुत जरूरी है अब हम बात करेंगे ब्योसाई की विसेस्ताओं के बारे में मैं और Mr. Intelligent एक एक करके आपको ब्योसाई की विसेस्ताओं के बारे में बताएंगे सबसे पहली विसेस्ता है जोखिम यानि ब्योसाई के सबसे पहली विसेस्ता है रिस्क means जोखिम हर प्रकार के बिजनेस की सुरुवाद लाखो करोडर रूपय से होती है उस बेवसाई को सुरू करने के लिए जब लाखो करोडर रूपय लगाए जाते है तो उसमें लाब कमाने की जो निश्جिता होती है सर्टाइनिटी होती है वहाँ फिक्स नहीं होती है यानि profit भी होता है, loss भी होता है, जब business में loss होता है तो वही risk होता है, उस risk को जहलने के लिए बड़ी हिमत चाहिए, एक साल कोई जहल लेगा, दो साल जहल लेगा, तीसरे साल जहलने के बाद टैब हो जाएगा, वो नहीं कर सकता है क्योंकि उसकी loss जहलने की हिमत नहीं होगी, वही कितना जहलेगा वो, घाटा, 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 कहांज कर लेगा business, इस परकार से हर परकार के ब्योसाय में पहली विस्यस्ता risk ही होती है, अब बताएंगे दूसरी विस्यस्ता Mr. Intelligent, दूसरा point है बिनमे तत्व, अर्थात business के अंदर लेंदेन का होना बहुत जरूरी है, यानि exchange जो element है वह बहुत जरूरी है, बिजनेस में हमेशा exchange element बहुत जरूरी होता है, अगर किसी भी business में अगर exchange element नहीं पाया जाता है, तो उसको हम ब्योसाय किसी भी angle से नहीं कह सकते हैं, तीसरी विस्यस्ता है वस्तू और सेवाओं का लेंदेन, यानि ब्योसाय में वस्तू और सेवाओं का लेंदेन बहुत जरूरी होता है, dealing in goods and services, जब ब्योसाय में इन चीजों को वस्तू और सेवाओं का लेंदेन सामिल नहीं होता है, तो उसको ब्योसाय नहीं कह सकते, यानि business के अंदर वस्तू और सेवाओं का लेंदेन होना बहुत जरूरी है, नमब कंटीनिू टी बनी रहती है यहीıldनीु अगर किसी कारी को किसी लेन देन को हम लगातार कर रहे हैं तो इसको हम कह सकते हैं कि यही बिजनेस है क्यों कि अगर मालो किसी विकति ने कोई व्यापार किया और कल को माल लेजी दुकान खुली है परसों खुली है नरसों को बंद है इस प्रकार से दो दिन खुली हो चोथे दिन बंद हो तीसरे दिन बंद हो और महिने में दो दिन खुले और बाकी 38 दिन बंद रहे तो वहां ब्योसाई कहा ही नहीं जा सकता उसको भी किसी भी एंगल से हम ब्योसाई नहीं कह सकते हैं इसलि creation of utility किसी भी प्रकार की वस्तु का निर्मार जब किया जाता है उससे उसकी उपयोगता बढ़ती चली जाती है अर्थाथ फैक्टरी में अगर फैक्टरी में एक प्रकार की वस्तु का निर्मार होता है तो वहां अगर उपभोगता तक पहुंचती है उसकी उपयोगता continue चली जाती है क्योंकि सबसे पहले उपयोगता उस करमचारी के लिए होती है उसको रोजगार मिल जाता है जिसने उस वस्तु का निर्मार किया है वह वस्तु सबसे पहले उस ट्रांसपोर्टेशन ड्राइबर के द्वारा उस गाड़ी के ड्राइबर के द्वारा होल सेलर के प वह फिर फूटकर ब्यापारी के पास आता है पूटकर ब्यापारी को भी कुछ लाव मिलता है उसके बाद अंत में वह उपभोगता तक पहुँचती है उपभोगता उस्वस्तु को प्रियोग करके संतुस्ट होता है इस प्रकार से उपयोगत्य का सिर्जन होता है यानि creation of utility ह होता है ब्योसाई की यह बहुत महत्वर्ण विसेथता है जिसमें हर प्रकार के व्यक्ति खुस हो जाता है नेक्स्ट अगला है लाव उद्देश यानि की प्रोफिट कमाने का मुख उद्देश ही ब्योसाई का होना चाहिए कोई भी ब्योसाई अगर ऐसा कोई कारी करता है ज ज़िद वह लाभ अर्जित नहीं करना है तो वह केसी भी एंगल से ब्यावसाएं नहीं कहा जा सकता है। सातों पॉइंट है सेवा भाव। सेवा भाव से मतलब होता है हर प्रकार का व्यजनिस का जो उद्दिश से होता हो सेवा करना होता है। जब ही कोई वस्तू या सेवा का निर्मार्ज होता है, वह समाज के सामने प्रोस दिया जाता है, उनके सामने पिस किया जाता है, जिससे की समाज में उस वस्तू से एक प्रकार से सर्मिष दी जा सके, जिससे समाज को उसका लाव मिल सके, यद कोई ब्यावसाय या कोई तो उसे सेवा भाव क्या हुआ उसका कुछ नहीं हुआ यानि भ्यहोसाए में सेवा भाव का होना बहुत जरूरी है next आठवा पॉइंट है मानुवी कृई长 यानि कि मनुस के द्वारा किया जाने वाला कारी ही भ्यहोसाए कि स्रेडी में आता है यद जानवरों ने किसी कारी को किया है जिव जन्तूं ने किसी कारी को किया है उसको ब्योसाई की स्ट्रेडी में नहीं जाना जा सकता है इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ब्योवसाई में अगर धियान से देखा जाए किसान ने अगर फसल उगाने के लिए बैल का प्रियोग किया है बैल का प्रियोग कहीं भी ब्योवसाई में जिकर नहीं होता है उसने कितनी फसल बाजार में बेची, कितनी रुपए के बेची है, उसका तो प्रियोग दिखाया जाता है, मतलब उसके फसल का दाम, उसका कितनी रुपए का कितनी कुंतल का वजन हुआ है, कितनी रुपए उसको मिला है, लेकिन वहाँ पर कहीं बैल का नाम नहीं आता है, इ संतुस्ति, अर्थात समाज की जितनी भी आवस्यक्ताए होती हैं, ब्योसाई के द्वारा समाज के अंदर समाज के लोगों के लिए उस ब्योसाई से अगर संतुस्ति नहीं मिल रही है तो ब्योसाई नहीं होगा। यारी ब्योसाई में ऐसी वस्तूओं और सेवाओं का लेंदेन होता है जिससे समाज को संतुस्टी प्राप्त होती है, समाज की सेवा होती है, जनता जनारदन की सेवा होती है, यह जनता उस वस्तूँ से खुस नहीं है, तो उसको हम किसी भी एंगल से ब्योसाई की स्रेडी मे नहीं जान सकते हैं, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ब्योसाएं करने के लिए समाज के वो संतुस्ट करना बहुत जरूरी है, अगर कोई भी व्यक्ति, कोई ऐसी वस्तु बनाए जिससे समाज के लिए नुकसान हो, तो वहाँ ब्योसाएं नहीं होगा, उसको तुरंट सरकार ब इस प्रकार की भी सिस्ताएं का मतलब होता है, दोनों पक्षों को संतुस्टी मिलती है, ब्योसाएं में अगर एक पक्ष कोई लेन देन करता है, तो लेन देन से दोनों पक्षों को help मिलती, दोनों पक्षों को संतुस्टी मिलती है, यदि ब्योसाएं में एक व्यक्ति को ल बाब होता है और हर प्रकार के पक्ष को म्यूजूल अर्थात उनको आपस में पारस्परिक संतुस्टी भी मिलती है और दोनों को प्रॉफिट भी मिलता है यानि अगर माल लेजिए किसी कंपनी ने कोई माल बनाया सपोज करो उन्होंने फैन बना दिया पंखा बना दिया उस फैक जाएगा मेरे पैसे देओ और मुझे पंखा नहीं चाहिए क्यों क्योंकि उसने वहाही नहीं हुआ उसको हवाही नहीं मिला तो यानि वहाह पंखा जब नहीं बिकेगा दो ब्योसाइगी नहीं होगा इसका मतलब यह होता है कि आपसी संतुस्टी का होना बहुत जरू बिजनेस के द्वारा किया जाने वाला कारिय बिजनेस की दाइरे में रखा गया है इस प्रकार से हमने यहाँ पर 10 characteristics बिजनेस के बारे में understand किया समझा है बात करेंगे पेसे के बारे में आखिर पेसा क्या चीज होता है जब कोई ब्यक्ति अपने ग्यान से अपने निपुडता से अपने कौसल से अपने मस्तिस्क ग्यान से कुछ प्राप्त करता है कुछ धन अरजित करता है तो उसको हम पेसा कहते हैं जैसे डॉक्टर ने किया, कुछ experience लिया, उसके बाद अपने clinic खोल लिया, उसके बाद वो अपने मरीजों की देखभाल कर रहा है तो यहाँ इस प्रकार से जो प्रिक्रिया संपन की गई वह एक पेसेवर व्यक्ति के लिए बन चुकी है, यानि यही पेसा है इसमें हम समझ सकते हैं कि पेसेवर व्यक्ति अपने ग्यांग से अपने कौसल से, अपने निपूरता से जब किसी कारी को करके धन अरजित करता है तो उसको पेसा कहा जाता है उसको प्रोफेशन कहा जाता है यही प्रोफेशन है अब हम बताएंगे आपको कि प्रोफेशन की विसेस्था क्या है सबसे पहली विसेस्था क्या चीज है और इस करेक्टरिस्टिक्स विसेस्था का मतलब क्या हुआ करेक्टरिस्टिक्स यानि सबसे पहली विसेस्था है विसेस्थ ग्यान यानि पेसेवर व्यक्ति को एक बिसिस्ट ग्यान होता है जिससे ये पता चल जाता है कि वह पेसेवर व्यक्ति इस प्रकार से ग्यान इस प्रकार के ग्यान से परिकूर्ड है जिस ग्यान से वह धन अरजित कर रहा है वकील है वकील को वकालत का ग्यान है तो वह वकालत के ग्य ग्यान का प्रियोग करके धन अर्जित कर रहा है। दूसरी भी सिस्ता है इसकी सेवा। सेवा का मतलब होता है सर्विस। सर्विस मोटिव। अर्थात एक व्यक्ति सर्विस करता है। अर्थात वह अपने घ्यान से समाज की सेवा कर रहा है। समाज में अपने घ्यान का प्रि मेहतों देता है च्योंकि फीज उसको तभी मिलेगी जब उसकी सेवा अच्छी होगी यह दिवास अच्छी सेवा नहीं करता है तो उसको फीज कैंसिल पीस नहीं मिलेगी इस परकार से हम कह सकते हैं कि सरवीस मोटिफ का होना बहुत जरूरी है और पहला था बिशेस्ट knowledge, बिसे इस प्रकार का ग्यान होना बहुत जरूरी है और सेवभाव का होना भी बहुत जरूरी है Honesty is the best policy इमानदारी एक अच्छी नीती है यहाँ पर honesty का होना बहुत जरूरी है किसी भी पेसेवर व्यक्ति को इमानदार होना बहुत जरूरी है यह दिवा इमानदार नहीं है तो उसका पेसा बिलकुल खलास यानि उसका पेसा बिलकुल चल ही नहीं सकता किसी भी तरीके से अगर वह चाहे कि मैं अपने पेसे को आगे बढ़ा लूँगा और इमानदार नहीं रहूँगा बिना इमानदारी के, बिना नहीतिक ज्ञान के मैं समाज की सेवा करूँगा तो बिलकुल नहीं कर सकता क्योंकि इमानदारी का होना बहुत जरूरी है चोथी भी सिस्ता है, increment in knowledge and it's a huge यानि ग्यान की विर्धी और उसका उपयोग अर्थात जो पेसेवर व्यक्ति होता है उसका ग्यान continue बढ़ता चला जाता है और इसी ग्यान की सहायता से उसको continue अपना ग्यान का प्रियोग करने का मौका मिलता है जैसे वकील, वकील वकालत करते करते उसको बहुत experience होता है फिर समाज में एक पहचान बन जाती है और उसकी फीस भी बढ़ जाती है इस प्रकार से उसकी कमाई भी बढ़ जाती है और इस प्रकार से वह ब्यक्ति समाज के अंदर बहुत ज्यादा intelligent माना जाने लगता है और इस प्रकार से उसका ज्यान बढ़ता जाता है अनुभाव हो जाता है और उस ज्यान और experience से उसको और लाव कमाने का और कमाई करने का मौका मिल जाता है यानि पेसेवर व्यक्ति जो होता है जो पेसा जो प्रफेसन होता है उसमें ज्यान जो होता है जो knowledge होता है वो बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ता चला जाता है समय के साथ साथ उसके ज्ञान में विर्द्धी होती है और वह उस ग्यान का उपयोग करता है अंतिम विसेस्ता है आचार संगिता यानि code of conduct हर प्रकार के ब्योसाई के लिए code of conduct बना हुआ है समय समय पर उनके लिए जहां से वह वकालत है तो बार काउंसल आफ इंडिया यह बार काउंसल आफ डेलेइं जो जहां से वी वकालत करता है वहां के बार काउंसल के हिसाब से उसको अपने काम करने पड़ते हैं अब का भी Code of Conduct है जिसकी अनुसार उनको बहुत ही बढ़ियूत बहुत ही जिम्मेदारी और इमानदारी से अपना काम करना होता है अगर किसी डॉक्टरी या किसी वकील के बारे में बार बार इस परकार का क्लेम आता है तो उसकी वकालत की डिगरी और डॉक्टर को डॉक्टर की रद करनी जा सकती है कोर्ट के द्वारा उसे अमाने व्यक्ति घोसत किया जा सकता है और वह अपनी प्रैक्टिस को आगे जारी नहीं रख सकता है इस परकार से Code of Conduct यानि आचार संगिता भी पेसे में पाया जाता है इस परकार से आपने ब्यावसाय और पेसे के बारे में अच्छी तरह से समझ लिया है अम मैं बताऊँगा रोजगार क्या होता है जब कोई व्यक्ति अपने ग्यान से, अपनी बुद्धी से, अपने दिमाग से मानसिक संतुलन के साथ किसी दूसरे व्यक्ति के यहाँ पर कारी करता है और अपने प्रिस्रम का यानि अपने स्रम का दान करता है यानि उस व्यक्ति को मेहनत करके देता है और मेहनत करके अपनी उरजा उसके यहाँ पर खापत करता है और इस मेहनत से उसको जो वहाँ पर स्रम का जो उसका प्रतिफल प्राप्त होता है यानि पारिस्रमिक प्राप् में प्राप्त करता है इस प्रकार से हम यह कह सकते हैं कि एक व्यक्ति जब किसी दूसरे व्यक्ति के यहां पर अपने स्रम का उपयोग करता है और स्रम के उपयोग करने से जब उसे जो पारिस्रमिक या वेतन प्राप्त होता है वह परिस्रम ही रोजगार कहलाता है इस प्रका उसको हम रोजगार की स्रेणी में समझते हैं इसको अन्य प्रकार से अगर हम एक्जामपल देना चाहें उद्वाहरर देना चाहें तो यह कह सकते हैं कि मिस्टर रमेश ने X Limited नाम की कमपनी में कार्य कर रहे हैं रेगुलर नियमित तौर पर वहां जाते हैं काम करते हैं और महीनी के दस तारी को उनको तनखा मिलती है यानि सैलरी प्राप्त करते हैं यहाँ पर मिस्टर रमेश को उस X Limited में रोजगार प्राप्त हुआ है और उसी कमपनी की बदौलत मिस्टर X की जो है घर ग्रिहस्ती संपन हुई है और चल रही है यानि उनकी रोजी रोटी उस company की बदावलत ही चल रही है यहाँ पर आसानी से अन्य सब्दों में हमें व्यक्त कर सकते हैं जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के यहां कारी करता है तो कारी करने वाला जो व्यक्ति है वहां स्रमिक या मजदूर कहलाता है और जिसके यहां पर कारी करता है वह उसका नियोकता यह स्वामी कहलाता है इसको हम अन्य सब्दों में कह सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के यहाँ पर अपने सर्म का उपियो करता है, अपने महनत का उपियो करता है, उसके बदले में वहाँ से वहाँ पारिस्रमिक या वेतन के रूप में जो प्राप्त करता है, इस प्रकार की ज यानि ब्यावसाय क्या है और पीसा क्या है इन दोनर के बारे में बहुत ही आसान सब्दों में जान लिया है और उनकी विसेस्ताओं पर उन्होंने इस्टिब बाइस्टिब प्रकास डाला है मुझे उम्मीद है कि आपको इवीडियो अच्छी भी लगी होगी और आपने इसको बहुत पसंद भी किया होगा यदि आपको इवीडियो पसंद आई है तो एक कमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक अवस्य कीजिएगा यदि आप निव स्टुडेंट है और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फोरन कीजिए और कोमर्स से रिलेटेड तमाम बीडियो जोज की अफडेट्स को कंटीनू प्राप्त करने के लिए बेल आइकन अवस्य प्रेस कर दीजिएगा